Hello guys, Radhe Radhe, welcome back to Kanha channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। सो गाइस, आज हम वेज मिक्स अचार बनाने जा रहे हैं। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने दो बड़े साइज़ के गाजर लिए हैं, दो बड़े साइज़ के मूली, एक पाव मैंने हरी मिर्च लिया है, एक पाव हरा मटर। सारी सब्जियों को मैंने अच्छे से धुल लिया है, इसके छिलके भी उतार लिए हैं मूली और गाजर के। और देखिए ये काफ़ी साफ़ पानी से मैंने धुला था सब्जियों को और बिल्कुल सुखा लिया है, इसमें बिल्कुल नमी नहीं रह गया है, पानी बिल्कुल नहीं रह गया है सब्जियों में। तो यहाँ पर मैं सब्जियों के साथ साथ गोभी भी ले रही हूँ, लहसुन, अदरक। तो ये देखिए बिल्कुल पानी नहीं रह गया है, तो पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए आपकी सब्जियों में। यहाँ पर मैंने एक फूल गोभी लिया है जिसके छोटे-छोटे टुकड़े मैंने काट लिया है इस तरह से। ये देखिए मैंने छोटा टुकड़ा काटा है। यहाँ पर मैंने लहसुन लिया है, जिस हिसाब से आप वेजिटेबल ले रहे हैं उस हिसाब से आप लहसुन और अदरक ले लीजिए। तो यहाँ पर एक बड़ा साइज़ का गांठ था अदरक का, उसे मैंने छील कर धुल कर अच्छे से लंबे लंबे लच्छे में काट लिया है। तो इसे साइड में रखते हैं और हरी मिर्च को काट लेते हैं। तो आप इस, इस तरह से भी डाल सकते हो अचार में और इसे काट कर भी डाल सकते हो। अगर आप काट के डालोगे तो आपके जो मसाले हैं अंदर तक पहुंच जाएगा। तो इस तरह से हम बीच में कट मार्क लगा दे रहे हैं और कट इस तरह से हमें लगाएंगे। पूरा मिर्चियों को नहीं काटना है, केवल बीच से आधा तक काटना है ताकि मसाले अच्छे से इसमें भी चले जाएं। तो सारे मिर्चियों को इसी तरह से हमें काट लेना है। तो गैस पे मैंने पानी पहले से ही चढ़ा दिया है क्योंकि सारी सब्जियों को मुझे स्टीम करना है। तो यहाँ पर मैं स्टीमर में लहसुन, अदरक और हरी मिर्च को स्टीम कर ले रहे हैं केवल पाँच मिनट के लिए। तो यहाँ पर मैं इसे केवल पाँच मिनट के लिए ही स्टीम दूंगी, ज़्यादा नहीं दूंगी अदरक और लहसुन हरी मिर्च को। तो ये देखिए पाँच मिनट हो चुका है, इसे निकाल लेते हैं और वापस से इसी कढ़ाई के ऊपर हम स्टीमर रखकर सारे वेजिटेबल जो मैंने काटे हैं, गोभी, गाजर और मूली को इसमें स्टीम करना है, मटर को। तो जितने भी वेजिटेबल हैं पहले मैं गोभी डाल दे रही हूँ, फिर जो गाजर, मूली और मटर है उसे भी हम डाल दे रहे हैं ऊपर से। इसे हमें केवल पंद्रह मिनट के लिए, दस से पंद्रह मिनट स्टीम करना है, ज़्यादा स्टीम नहीं करना है, केवल दस से पंद्रह मिनट। आप दस मिनट भी इसे स्टीम देंगे तब भी चलेगा और पंद्रह मिनट भी हो जाएगा तब भी चलेगा। तो इसे ढक देते हैं। तो यहाँ पर दस से पंद्रह मिनट हो चुका है, इसे अब निकाल लेते हैं। तो ये देखिए काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है हमारा जो गोभी और गाजर, मूली, मटर है वो काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है। तोड़ने पर इसका क्रंच नहीं टूट रहा है। देखिए गाजर तोड़ने पर बिल्कुल नहीं टूट रहा है, बल्कि क्रंच इसका बरकरार है। तो बर इसी तरह से रहना चाहिए, ज़्यादा गलाना नहीं है हमें सारी वेजिटेबल को। तो इसे हमें पलट लेना है और धूप में, कड़ी धूप में हमें इसे सुखाना है जब तक इसमें जितने भी पानी है, इस नमी है वो अच्छे से सूख ना जाए। तो पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए आपके वेजिटेबल में। तो इसे हम निकाल लेते हैं कपड़े में और इसे धूप में दिखा देते हैं, धूप में सुखा लेते हैं इसे अच्छे से।
अच्छा खासा इसका पानी निकल जाना चाहिए, बिल्कुल नमी नहीं होनी चाहिए आपके जो वेजिटेबल हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं धूप में सारी चीज़ों को डाल दी हूँ। अब इसके पानी जो इतने भी नमी है वो ख़त्म हो जाएगा, तभी हम इसको अचार बनाएँ, तभी हम अचार बनाएँगे। तो यहाँ पर वापस से मैंने वही जिसमें स्टीम किया था, कढ़ाई मैंने वही लिया है, इसके पानी निकाल दिए हैं। इसमें हम सरसों ले रहे हैं तो सरसों थोड़ा सा हम भून लेते हैं। सरसों की जो नमी है वो निकल जाना चाहिए। तो ज़्यादा इसे भूने नहीं है, केवल आ, हमें ज़्यादा भूनना नहीं है, केवल दो मिनट के लिए बस भूनना है। तो दो मिनट में इसके सारे नमी ख़त्म हो जाएँगे। ये दरदरा से हमें पीसना है मसालों के साथ। तो यहाँ पर दो मिनट हो चुका है, इसे पलट लेते हैं। तो यहाँ पर गैस ऑन है क्योंकि हमें मसाले भूनना है। तो कढ़ाई मैंने गैस पे रख दिया है। अब यहाँ पर मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच धनिया और दो बड़े चम्मच सौंफ लिए हैं। थोड़ा सा आधी छोटी चम्मच मैंने काली मिर्च लिया है और यहाँ पे आधी छोटी चम्मच से भी कम मैंने काली मिर्च मंगरेल लिया है। आधी छोटी चम्मच से भी कम मैंने मेथी के दाने लिए हैं और एक चम्मच के करीब मैंने जीरा लिया है। तो सारे मसालों को हमें भून लेना है। हमें इतना ही भूनना है कि इसमें इसकी जो नमी ख़त्म हो जाए। हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, इसके कलर चेंज नहीं करना है, केवल हमें भूनना है, इसकी नमी ख़त्म करना है। मसालों में ज़रा सा भी नमी रहती है ना तो फंगस वगैरह अचार में जल्दी लगने लगते हैं। तो इसलिए थोड़ा सा हम रोस्ट करेंगे इसे, ज़्यादा नहीं भूनेंगे। जब हल्की हल्की सी खुशबू आने लगे तभी हमें गैस को कर देना है बंद। तो यहाँ पर तीन से चार मिनट हो चुके हैं, गैस को मैंने बंद कर दिया है, इसे ठंडा होने देना है। देखिए मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में और ठंडा कर लेते हैं। तो देखिए मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब इसे ठंडा कर लेते हैं, ऐसे भी ठंडा कर लेते हैं। हमारा जो सरसों था वो ठंडा हो चुका है, मसाले भी ठंडे हो चुके हैं। अब इसे हमें पीस लेना है। आपको फाइन पाउडर अगर अचार में पसंद हो तो फाइन पाउडर कर लीजिए, नहीं तो थोड़ा सा दरदरा होना चाहिए अचार के मसाले, तो थोड़ा सा हम दरदरा रखेंगे मसालों को। अब मिक्सी जार में ढक्कन लगा के हम पीस लेते हैं। और ये देखिए दरदरा सा पाउडर मुझे तैयार कर लेना है, ज़्यादा दरदरा भी नहीं है, परफेक्ट अचार का जो मसाला होता है परफेक्ट है। तो इसे रखते हैं साइड में। और यहाँ पर हमारे सारे जो वेजिटेबल थे अच्छे से सूख चुके हैं। और ये देखिए बिल्कुल इसमें पानी नहीं रह गया है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जितने भी सब्जियाँ हैं उसमें पानी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, ज़रा सा भी नहीं नमी होनी चाहिए, बिल्कुल सूख जाना चाहिए आपका जो अचार वाला वेजिटेबल है। तो सारे सब्जियाँ हमारी सूख चुकी हैं अच्छे से। अब इस क्या करते हैं, साइड में मैं रख दी हूँ गैस पर ऑयल, ये सरसों का तेल है। इसमें थोड़ा सा धुआँ निकलने लगे तभी हमें गैस को कर देना है बंद। उबालना नहीं है ऑयल को, केवल एक धुआँ निकलने लगे तभी हमें गैस को कर देना है बंद।
इससे जो ऑयल का जो कच्चापन होता है जो आँख में लगता है, वो चीज़ लगेगा नहीं और खाने में बहुत स्वादिष्ट आता है अचार। तो आप इस तरह से अचार बनाएँगे ना तो आपके अचार सालों साल चलने वाले हैं। तो ऑयल को हमें गर्म कर लेना है, लेकिन हाँ ऑयल को आप जितना गर्म करेंगे उसी हिसाब से आपको बिल्कुल ठंडा करके अचार में डालना है। तो ये देखिए एक धुआँ निकलने लगा था, मैं गैस को करती हूँ बंद, इसे ठंडा कर लेते हैं, बिल्कुल ठंडा हो जाना चाहिए ऑयल। तो यहाँ पर हमारे जो वेजिटेबल है उसमें हम डाल दे रहे हैं नमक। इसे अच्छे से बढ़िया से हम मिक्स कर ले रहे हैं। नमक आप थोड़ा सा क्वांटिटी के हिसाब से, जिस हिसाब से आप नमक खाते हो, थोड़ा सा इसमें ज़्यादा अचार में डालना है। तो नमक के साथ सब्जियों को हम मिला लेते हैं। इसमें जाएगा हल्दी पाउडर। तो यहाँ पर हल्दी पाउडर मैं दो चम्मच के करीब मैं ली हूँ, छोटा चम्मच दो, दो चम्मच मैं ली हूँ। और अचार को हमें इस तरह से मिक्स कर लेना है हल्दी और नमक के साथ। बाहर से थोड़ी सी आवाज़ आ रही है गाइस, इग्नोर करिएगा। नमक और हल्दी में अच्छे से मिक्स हो हो जाने पर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब कश्मीरी रेड चिली पाउडर। यहाँ पर एक बड़ा चम्मच मैं कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाली हूँ, क्योंकि मेरा जो स्पून है वो छोटा चम्मच है, तो दो स्पून मैंने डाला है, तो एक बड़ा चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल दीजिए। आपको यहाँ अगर रेड चिली भी डालना है तो आप डाल सकते हो। फ़िलहाल हरी मिर्च पड़ा है तो उससे तीखापन तो इसमें आ ही जाता है, तो इसमें हम लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, कश्मीरी कश्मीरी मिर्च का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने दो छोटे चम्मच कश्मीरी मिर्च लिया, रेड चिली पाउडर लिया है। और यहाँ पर थोड़ा सा मैं अजवाइन डालूँगी। अजवाइन ऑप्शनल है, आप डालना चाहते हो तो डालिए, नहीं तो स्किप कर दीजिए अजवाइन को। तो यहाँ पर मैं दो बड़े चम्मच डाल रही हूँ अमचूर का पाउडर। ये ज़रूरी है, अमचूर का पाउडर आप ज़रूर डालिएगा। इससे अचार में थोड़ी सी खटास आ जाती है तो बहुत ही टेस्टी आती है अचार। तो सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स करने के बाद जो मसाला मैंने पीसा है उसे हमें डाल देना है। तो मसाला आप अपने हिसाब से डालिए, कम ज़्यादा जैसे आपको अचार में पसंद हो उस हिसाब से डालिए। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा बचा भी दी हूँ अचार का मसाला और सारे मसालों को हमें वेजिटेबल के अचार के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये चटपटा सा अचार तैयार है, बिल्कुल परफेक्ट अचार हमारा बना है गाइस।
सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर हमें ऑयल डालना है। अभी ऑयल हमारा ठंडा हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए हम विनेगर डाल रहे हैं। ये सफ़ेद सिरका जो होता है बस उसे डाल देना है एक चम्मच। एक चम्मच से ज़्यादा मैं नहीं डालूँगी, केवल एक चम्मच इसमें डाल दीजिए और बहुत ही अच्छा आपका अचार बन गया है। मैंने विनेगर इसलिए डाला है गाइस कि इसमें जो फंगस लगते हैं वो नहीं लगेगा। आप सफ़ेद सिरका ज़रूर डालिएगा। तो अब ऑयल भी हमारा ठंडा हो चुका है, काफ़ी ठंडा हो चुका है। अब इसे हम डाल देते हैं अचार के ऊपर। अगर आप ऑयल ज़्यादा डालते हो तो आपका जो अचार सालों साल ख़राब नहीं होता है और जैसे कि तैसे अचार बना रहता है। तो अचार में आप जितना ऑयल डालेंगे उस हिसाब से आपका अचार बहुत ही ज़्यादा दिन तक चल सकता है। तो यहाँ पर मैं ऑयल को डालने के बाद सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दे रहे हैं और देखिए हमारा अचार कितना कलरफुल लग रहा है, बहुत ही ऐसा लग रहा है बस खा ही ले। ये चटपटा सा अचार तैयार हो चुका है। अब इसे हम पाँच घंटे के लिए ऐसे ही रख देंगे। इसको बिल्कुल जार में अभी नहीं पलटना है। तो इसे इसी जिसमें हमने मिक्स किया है इसी में हम छोड़ देते हैं पाँच घंटे के लिए ढककर, ताकि जो भी आ, हो सब्जियाँ उसमें अच्छे से नमक पड़ जाए। तो ये देखिए पाँच घंटा हो चुका है। अब इसे हम मिक्स कर ले रहे हैं। तो जो भी मसाले थे अचार के साथ अच्छे से मिक्स हो चुका है नमक वगैरह के साथ। अब इस अचार को हम जार में डाल देते हैं। तो अचार तो मैंने पलट लिया है जार में और इसे इस तरह से हिला देना है। हिलाने के बाद इसके ऊपर हम एक कॉटन का कपड़ा लगा देंगे क्योंकि हमें धूप में दिखाना है इसे। तो इसे पाँच दिन तक हम धूप में दिखाएंगे, पाँच से छः दिन हम इसे धूप में दिखाएंगे क्योंकि अगर आप धूप में दिखा देते हैं तो आपके अचार सालों साल बचे रहते हैं।
इस तरह से आप रिबन लगा दीजिए ताकि इसमें धूल मिट्टी बिल्कुल ना जाए।
तो इस तरह से आप बांध देंगे ना तो आपके अचार में कोई धूल मिट्टी जाने वाला नहीं है। तो अभी धूप है तो हम धूप में रख देते हैं अचार को, क्योंकि हमारे यहाँ धूप काफ़ी रहती है। तो इसे हम रख देते हैं धूप में। तो यहाँ पर दो घंटे हो चुके थे धूप दिखाए और मैं दिखा रही हूँ अपना अचार। ये देखिए बिल्कुल कलरफुल हमारा अचार लग रहा है और इसे मैं इस तरह से चला दे रही हूँ। जब भी आप धूप में दिखाएं तो इस तरह से जार को उठा के या तो हिला दीजिए या तो स्पून से इस तरह से हिला दीजिए आप, पर ज़रूर हिलाइएगा अचार को। जब भी आप धूप से उठाएं अचार को एक बार ज़रूर हिला दीजिए इस तरह से। ये देखिए, और मैं आपको दिखा भी रही हूँ कि अचार कितना अच्छा कलरफुल बना है। ये देखिए। सो गाइस, ये अचार की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर, अपने कान्हा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए Radhe Radhe and bye bye.